हाई अब्रिवान आज हम बनाएंगे सफेद मटर की घुगनी उसके साथ एकनी और दाल की चटनी सबसे पहले घुगनी मटर को ओवर नाइट आप पानी में भिजो के रखें उसके बाद उसे नमक और हल्दी डाल के कूकर में तीन विस्टल साने तक आप उसे सड़ें सिजा दीजिए इसको सिजाने के बाद उसके बाद आप कड़ाई में सरसो का तेल गरम कीजिए उसमें डालिए थोड़ा सा जीरा या पिर राई राई भूटे पूटने के बाद जीरा पूटने के बाद उसमें आप डालिए दो तेज पत्रा फिर ज़रा सीहिंग फिर टमाटर अधरग का पेस यूरिकल्ट पीरी से चलाएए आप जब तेल थोड़ा छोड़ने लगे तब इसमें आप घूगनी मिस कीजिए फिर जब छोड़ने लगे तब इसमें सारे मिर्ची धनिया मिला करके फिर इसमें गूगनी मिस कीजिए फिर इसे एक बॉइल होने तक हम आप इसे सीजाएंगे मैं गूगनी बनाती हूँ इटली और दाल की चटनी के साथ चलो जब तक यह सीज रहा है तब तक हम दाल की चटनी के त्यारी करते हैं मैंने चना दाल को हलका सा ड्राय रोस्ट करके पानी में भिजो के रखा है अब इसे हम पीसेंगे थोड़े से अद्रक के साथ अब हम अद्रक डाल के इसे पीस लेंगे हमने पीस ली है चटनी अब हम इसमें दाएंगे चौका चौकन के लिए फ्रैंक पैन को आप अपना चढ़ाईए इसमें थोड़ा सा रिफाइन तेल डालिए उसमें रिफाइन डालिए थोड़े से सरसों के दाने और मीठा नीम पता मीठा नीम पता मेरे पास नहीं था तो मैंने डाला नहीं जब यह फूटने लगे तो इसमें जरा सीहिंग और लालमिर्ची डाले लालमिर्ची डाल करके यह हमारी चट्णी हो गई है तयार और यह हमारी गुगनी भी हो गई है तयार इसमें जरा सबस गरम मसाला डालिए आई होप यह लाइक दे वीडियो बाई